हाई फ्रेंब्स हिंदी डिकॉर्डी चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों अपने पिछले अध्याए में हमने कवी नागरजुन द्वारा रचित बादल को घिरते देखा है कवीता के तीन काव्यांचों की व्याख्या के विशे में चर्चा की थी आज के अध्याए मे बादल को घिरते देखा है कवीता के अन्तिन दो काव्यांचों की व्याख्या दोस्तों पहले मैं अपना काव्यांच परंगी उसके बाद हम इसके भावात या व्याख्या के विशे में जानेंगे आज का पहला काव्यांश है कहां गए धनपती कुबेर वे है कहां गई उसकी वे अलका नहीं ठिकाना काली दास के व्योम प्रवहाई गंगा जलका जुन्डा बहुत किंतू लगा क्या मेग दूत का पता कहीं पर कौन बताए वे छाया मैं बरस पड़ा होगा न यहीं पर जाने तो वे कवी कल्पित था मैंने तो भीशन जाडों में नब चुम्बी केलाश शीर्ष पर महा मेग को जंजा निल से गरज गरज भिरते देखा है बादल को घिरते देखा है दोस्तों जो अभी हमने कवीता पड़ी है कवी नागल जुन द्वारा रचीत कवीता है अब हम इसकी व्याक्या को जानते हैं हिमाले का बरफीला आंगन बहुत सुंदर है क्योंकि हिमाले परवत पर चारों और हमेशा बरफ मिछी रहती है तो वो देखने में बहुत ही सुंदर लगता है अब जब कवी इसको देख रहा है तो वो सोचते हैं कि जो इतनी सुंदर जंगा पर ही धन के स्वामी कुबेर ह वो यहीं कहीं रहते होंगे क्योंकि इतनी सुंदर जंगा पर वही रह सकते हैं उसकी वह अलका नगरी कहा है उन्होंने बहुत ढूंडा लेकिन उसका पता नहीं चल सका फिर कवी कालिदास ने अपने मेगदूत में जिस आकाश गंगा नदी के जल का वर्नन किया है उसका कभी तो यहां कहीं कोई पता नहीं चल रहा है और ना ही उसके उस मेगदूत का पता चलता है कि वह कहां कहां बर्सा होगा यह कभी कल्पना करें और सोच रहें ऐसा और कभी कहते हैं कि वह तो यहां के प्रत्यक्ष देखे गई सौंदर्य की बात करते हैं जो उन्हें उस सम बात करें कि महां पे उन्होंने धन के स्वामी कुबेर का घर देखा उनकी नगरी देखी ऐसा कुछ उन्हें वहां कहीं दिखाई नहीं देता कभी कहते हैं कि वे तो यहां सिरफ अपने जो आँखों से स्वंदर्ता को देख रहे हैं उसी की बात कर रहे हैं उसने यहां घोर स करदी के दिनों में आकाश को छूते वे कैलाश परवत की सबसे उंची चोटी पर एक बड़े बादल को वायू के अंदर से गरज-गरज का टकराते हुए देखा है यानि कि हिमाल्य परवत पर उन्होंने बादलों को घेरते देखा है अब दोस्तों हम इसके अंतिम करनी कल मुख्रित देव दारू कनन में शोनित धवल भोज पतरों से चाई हुई कुटी के भीतर रंग बिरंगे और सुगंदिद फूलों की कुंतल को साजे इंदर नील की माला डाले शंग सरीखे सुघर गलों में कानों में कुवलय लटकाए शत दल लाल कमल वेनी में पात्र द्राक्षा सव पूरित रखे सामने अपने अपने लोहित चंदन की त्रिपटी पर नरम निदान बाल कस्तूरी मिल्क चालो पर पालती मारे मदीरा रुन आंखो वाले उन उनमत किन्नर की नरियों की म्रदुल मनोरम उंगलियों को बादल को घिरते देखा है तो दो के घने जंगल है और उनमें सैकडो छोटे बड़े ज़र्नों का कल-कल का स्वर गुंजता है साथी वा लाल और सफेद भोज पत्रों से सजी हुई कुटियां है जिनके अंदर हिमाले पर बसने वाले निवासी रहते हैं और वे निवासी कला में रूची रखते हैं और अप अपने गले में पहन के रखते हैं और जो महां के लड़कियां कन्याई हैं वो अपने कानों में नीले कमल लटकाए घुमती हैं और खिलेवे लाल कमलो को अपनी चोटी में लगाए रहते हैं और जो महां के किलनर है वो नर और नारी वेश में नशे में लीन रहते हैं हमेश और उनके सामने क्या रखा है लाल चंदन से बनी तिपाई और साथ ही साथ कलात्मक सुराईयां भी किनरों और किनरियां अपनी कोमल आकश्यक उंगलियों से बंसी की मदूरतान छेड रहे हैं कभी ने ऐसे कलात्मक जीवन को देखा है जो कि वास्ता में बहुत ही मनोरम और अ यह हमने कभी नागा जुन की कवीता बादल को घिरते देखा है के दो काव्यांशों के विशय में चर्चा की इसके पहले ये दो काव्यांश हम अपने पिछले अध्याय में पहले ही जान चुके हैं हिंदी भाषा के और भी प्रमुखुश्यों पर हम आगे के अध्याय में समय समय पर इसी प्रकार चर्चा करते रहेंगे पर दोस्तों उसको सुनने के लिए आपको मेरे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना होगा धन्यवाद दोस्तों आपका दिन शुब हो